नमस्कार मित्रो आज मैं आप लोगों के लिए शिरी शिरी के लिखे हुए फोरवर्ड मार्च की समरी हिंदी में लेकर आए हूँ शिरी शिरी ने जो ये फोरवर्ड बार्च लिखा है एक्चुली ये पोईम उन्होंने ओरिजिनली तेलगू में लिखी थी फोरवर्ड मार्च शिरी शिरी के एक बहुती परसिद वरक महा प्रस्थानम की ओपनिंग पोईम है अब हम स्टार्ट करते हैं Forward Mars जो है वो इस दुनिया के यूट को अड्रेस करती है शिरी शिरी ने ये माना है कि यूट जो हैं वो इस दुनिया का बदलाव कर सकते हैं केवल यूट ही हैं जो पुरानी बिकार दुनिया को खतम कर सकते हैं यह जो पोईम है यह एक आर्मी कमांड के रूप में इसका टाइटल लिखा गया है फोरवड मार्च आर्मी कमांड वाले बोलते हैं कि आगे बढ़ो यह जितने भी दुनिया के दबे कुछले इंसान है उन सब को एक आवाज लगाई गई है कि आव और दुनिया को बदल दो रश्यन करांटी से इंस्पायर्ड होकर फोरवड मार्च ने सारी जनता को यह अपील की है कि आप हर जगा एक करांटी करो जो पहला पैराग्राफ है वो बताता है कि जो युवा हैं वो एक नई दुनिया की तरफ जा रहे हैं इसमें कुछ शब्द आते हैं जैसे कि रोलिंग टॉलिंग यह एक परकार का ओनो माटव पोयक एफेक्ट क्रियेट कर देते हैं यह जो फॉरवर्ड मार्च सोंग है यह दुनिया के दुखी परिशान जनता को एक आवाज लगाता है कि उटो और अपनी प्रतितियों के खिलाफ विद्रो करो अनदर वर्ड वर्ड जो है वो एक परकार का क्लासलेस यूटोपिया है जाती वहीन वर्ग वहीन एक राम राज्य है जो कि सभी परकार के मार्कसिस्ट का एक सपना है जो उन्हों ने एक सपना सोचा ता कि हम एक लंबी रेलेंट्रन स्ट्रगल करेंगे जिस अपने इसके और बहुत sacrifice देना होगा तब ही यह प्राइट किया जा सकेगा जो जो अनəदर अनदर का repetition आता है वो यह बताता है कि यह जो निया वर्ड है बहुत दूर और इसे बहुत मुश्खिल से प्राइट किया जा सकता है first stanza में हमें एक optimism, आशावाद और confidence दिखाई देता है जो second stanza में चलता है second stanza की जो rhyme scheme है वो बड़ी quick है और बड़ी short statical lines है जैसे the choice is clear, the house is near the vision of another world, utopia जो है वो चलता रहता है पर अब metaphor change हो जाता है अब ये एक नई दुनिया का metaphor नहीं है बलकि ये एक ऐसी दुनिया है जो वरतमान दुनिया के अफशेशों पर बनेगी जो दो images एक ये बताते हैं our blood in flood will drench all roads वो जो sacrifice है है जो की वो जो आगे बढ़ने वाले हैं उन्हें sacrifice देना पड़ेगा ताँ कि तब ही उनका लक्षए प्राप्त होगा जो उनका लक्षए है वो एक नई दुनिया है एक नया संसार है मार्क्सिजम ये मानता है कि दुनिया में जो शांती है वो अराजगता क्योस से ही बार आएगी जो revolution जिसके वो कलपना कर रहे हैं वो इतियास को बदल कर रख देगा और हमारी जोग्राफी को और हमारे इनसान के दिमाग को बदल कर रख देगा क्योंकि जो वरतमान हिस्ट्री और जोग्राफी है वो हमारी जो माइन्ड की creation है और इसमें वो ये कलियर करना चाहते है कि वो creation को बदलेंगे कैसे वो इसको इस प्रकार से बदलेंगे है कि जो ये नहीं दुनिया में रिवुलूशन होगी उसके अंदर जो हमारा पास्ट काल है उसको हटा दिया जाएगा तब जो जो जोग्राफी चेंज ऑफ जोग्राफी की बास शिरी शिरी करते हैं तो वो मार्वसीजम का एक लक्षय था वो एक लक्षय था इंटरणेशनल ब्रदरूट अंतराश्ट्रे भाई-चारे का एक क्लास लेस्स सोसाइटी का जिससे की जो कि इनसान के बनाई हुई देशों की सिमाओं को दूर कर देगा इसी हिस्ट्री से ये जो हिस्ट्री है ये हिस्ट्री अब एक एक रिकोर्ड होगी ना केवल राजाओं की जीत की कोई बात नहीं होगी बलकि इसके अंदर आम लोगों की जिंदिगी की बात होगी फिर फिर्ट्र स्टैंजा जो है ये एक एंग्री नोट से स्टार्ट होता है इस स्टैंजा में जो मार्चर है उन्हें जो भूत काल है उसकी जो गलती है उनको जुदार का अफसर दिया जाता है ये स्टैंजा जो है वो ये बताता है कि जितने भी हमारे इंस्टिट्यूशन ह जो कि इंग्जस्टिस और हाइपोक्रिसी शडियंतर के जूटे वादों पर अधारित हैं उन्हें हम बदल के डिमॉलिश कर देंगे खतम कर देंगे इससे बहुत साउंड और फ्यूरी होगी बाकी स्टेंजा में मिनिंग कम हैं इस स्टेंजा के अंत में शिरी शिरी जो हैं वो एक पब्लिक स्पीकर बन जाते हैं ना कि जो पहले तो एक रिटोरिक परसंड बन रहे थे एक वाशन देने वाले बन रहे थे अब एक पब्लिक स्कीर बन जाते हैं हाला कि इस टेंजा में वो डिस्ट्रक्शन की बात करते हैं लेकि इसमें वो मित और ट्रेडिशन की ब ये शब कोन बोलते हैं हरीयों जो है वो शिव से असोसियेटिर है जो कि शिव हमारे जो तीन प्रमुग देवता है तरी देव जो है हमारे भ्रम्ह विशनु और मेश उन में से एक है भगवान शुव जो कि विनाश के देवता है विनाशक हैं वो पूरी दुनिया के तो ये बात उसकी उसमें हरियों हरियों के थुरू ये बगवान शीव की बात कर रहे हैं ये कह रहे हैं कि बगवान शीव जो हैं वो दुनिया के विनाशक हैं और वो दुनिया में जो बुराई के विनाशक हैं समय समय पर ये कारे हिंदू माइथलोजी में वो कर रहे हैं और अब एक बार फिर भगवान शिव जो है वो इस दुनिया का विनाश करेंगे यह एक बहुत बड़ी भीड़ है जो हरियों हरियों करती हुई ही बता रही है और यह जो भीड़ का मिलन है यह पास्ट और प्रजेंट का मिलन है एस्ट और वेस्ट का मिलन है और इसके अंदर जो एटरंल स्ट्रगल है इंसान की वो शोग करती है इसके बाद में पांचवें स्टेंजा में वो एक Elemental Fury की इमेज शोग करते है जो इन आगे बढ़ने वाले योदाओं पर अच्छा चुकी है अगर वो अपने लक्षे तक नहीं पहुंचते हैं तो ये जो साइक्लोनिक वाइंड की बात करते हैं हमें अपने दिमाग में ये रखना चाहिए कि जो आगे बढ़ने वाले युवा हैं वो उनके अंदर चक्रवाद का गुसा है और थंडर है और वो हमारे माइंड से भी ज़्यादा तेजी से आगे बढ़ रहे हैं तांकि वो इस इविल दुनिया को नश्ट कर सकें जब शिव जो हैं वो गुसा हो जाते हैं वो तंडव नित्ते शुरू कर देते हैं तब वो एक डेस्ट्रोयर में चीजार जाते हैं इसी तरह मार्चर जो हैं वो ह्रियोम हरियوم करके आगे बढ़ रहे हैं अब वो कहते हैं कि इस तरह से मार्च करने वाले खुद शिव में convert हो गए हैं और वो इस जो बुरी दुनिया है उसको नश्ट कर देंगे और इस तरह से वो त्रेता यूग को त्रेता यूग को वापिस ले आएंगे और त्रेता यूग राम राज्ये से जुड़ा हुआ है एक ऐसी दुनिया जहां कोई कष्ट नहीं था हो चुकी है जो ब्लड इंफलड के जो उन्होंने इमेजरी दी थी अब वो इमेजरी ए लाइक और ब्लड एगलो में convert होगी है जैसे की जैसे की ओल उबलता है उसी तरह से यहां ब्लड जो उबल रहा है सिक्स टेंजा जो है वो एक modern वर्ड की पिक्चर करता है जिसके है नियारा और नैंजा जो टर्म देते हैं यह बहुती शांदार एक अपनी मेजरी देते हैं इसके बाद में इसके बाद में वो बात करते हैं शिरी शिरी अब इस्ट और वेस्ट को दुबारा मिलाना चाहते हैं तांकि वो एक नहीं दुनिया बना सकें अब इसके बाद मे फाइनल स्टेंजा में एंगर गुसा इंपेशन्स अधारे और अप्टिमिजम सब मिल जाते हैं पोईट क्या देखता है कि जो पुरानी दुनिया है वो अब नश्ट हो रही है और उससे एक नई दुनिया एक नई सूरे की नई सुबह की तरह उग रही है जो यूथ है जिसे की वो कॉमरेट की बात कहते हैं वो अब डस्ट और डर्ट और डस्ट से निकल कर जो पास्ट की डर्ट और डस्ट है उससे वो निकल रहे हैं ताकि वो जो नई दुनिया है वो उसके उपर past की जो unwanted legacy है ना वो खतम हो जाए हलांकि paradoxically ये जो past है वो past उन्हें कैसे मिलता है वो जो symbol है वो symbol से मिलता है जैसे इन्होंने इकाए कि शिव के जो सांप है वो शिव एक destroyer है जिनके सांप की symbol की बात कर रहे हैं यहां पे वो मा भारत के धनंजे अरजुन की भी बात कर रहे हैं लेकिन वो कहते हैं कि अगर serpent जो है वो mythical lore से serpent जो है वो mythological है तो greyhound जो है वो modern world की बात करते हैं इस तरह से ये evil को नश्ट कर देते हैं एक बार फिर mythology और ideology अधर्श्वा दोनों मिलकर point की जो revolutionary message है उसको एक modern context देते हैं एक नई सुबह एक नई दुनिया पर आ रही है एक नए सची दुनिया पर आ रही है जो अब वो जो धनंजे हैं जो द्वापर यूग के हैं वो एक नई दुनिया का क्लेम करते हैं शिरी शिरी ने इस तरह अलग अलग यूग जो हैं उनकी जो mythological cycle को एक साथ मिला दिया जैसे पहले उनोंने त्रेता यूग फिर जौपर यूग और फिर modern कल यूग सब को मिला दिया और इसके बाद उनोंने प्रले की imagery दिया है प्रले मतलब दुनिया के अंदर जो बुराई है उसका नष्ट हो जाना और एक नई दुनिया का उत्पन होना इसके अंदर उनोंने ये बताया है कि mankind जो मानवता है वो eternal struggle कर रही है तांकि एक नई और just समाज की सापना हो सके जो red flag जो आप picture में भी देख सकते हैं वो red flag और वो जो ritual flame of time है वो जो sacrifice जो की तरेता और दौपर यूगों का जो sacrifice दिये गए हैं वो सब मिलकर दुबारा होते हैं जिसे की past और present को वो connect कर देते हैं और आदमी जो हमारी इनसान की जो quest है राम राज्य की वो जो यूगों यूगों से हमारा जो एक आदर्शवादी गोल है उसको ये प्राप्ट करते हैं so I hope friends वीडियो आपको exam में helpful होगा आपने अपना कीमती समय दिया इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद आपका दिन शुगो